Hello everyone, welcome to the session. आप सभी का स्वागत है। आप लोग कैसे हैं? जल्दी से एक बार मैम को अपने हालचाल बता दीजिए और जल्दी से दौड़ दौड़ कर लाइव जुड़ जाइए और अपने हालचाल बताइएगा कि आप लोग कैसा फील कर रहे हैं, क्या है हालचाल। आज हम लोग एक टॉपिक डिस्कस करेंगे, शेड्यूल्स, अनुसूचियां। ये एक ऐसा टॉपिक है जो अगर यहाँ से क्वेश्चन आ गया तो मुझे ऐसा लगता है कि इससे इजी कुछ नहीं हो सकता है ना। मतलब ये ऐसा टॉपिक है जहां से डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं और आप लोग डायरेक्ट सॉल्व भी कर पाते हैं। पहले हम डिस्कस करेंगे इन्हें, फिर बाद में एक ट्रिक समझेंगे जिस ट्रिक की हेल्प से आप इन चीज़ों को याद रख सकते हो, इन शेड्यूल्स को। तो जल्दी से दौड़ दौड़ कर मैम की क्लास में लाइव आ जाओ फटाफट, जल्दी से सभी लोग। शेड्यूल्स, अनुसूचियां हम लोग पढ़ने वाले हैं आज। और ऐसा नहीं है कि यहाँ से क्वेश्चन नहीं आते, आते हैं direct question, match the following में आ जाएंगे, ठीक है, या फिर पूछ लेंगे कि कौन सी अनुसूची में कौन सा प्रावधान है। वनडे एग्जाम्स हो या कंसेप्चुअल एग्जाम्स हो, कैसा भी हो, यहाँ से क्वेश्चन बन जाते हैं और बहुत आराम से चीजें पूछी जाती हैं। तो देखो अब ये शेड्यूल्स क्या है, ये अनुसूचियां क्या है मैम। जो बातें हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के, हमारे संविधान के अलग-अलग पार्ट्स में लिखी हुई है ना, वो हमने क्लब कर कर इन शेड्यूल्स में लिख दिए, इन अनुसूचियों में लिख दिए। जैसे अलग-अलग आर्टिकल्स में ओथ लिखी हुए शपथ, तो उन्हें क्लब कर कर हमने एक ही शेड्यूल में लिख दिया, थर्ड शेड्यूल में। तो जो बातें हमारे कॉन्स्टिट्यूशन संविधान के अलग-अलग पार्ट्स में दी हुई है, आर्टिकल्स में दी हुई है, उन्हें हमने क्लब कर कर एक साथ रख दिया इन शेड्यूल्स में, इन अनुसूचियों में। जब हम बात करें अपने कॉन्स्टिट्यूशन की, संविधान की, तो हमारे ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन, ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन बोले तो कौन से वाला, हमारा जो 1950 वाला, जो 1950 वाला कॉन्स्टिट्यूशन था, जो 1950 वाला संविधान था, हमारे ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में 8th schedule थे। कितने शेड्यूल थे हमारे ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में मैम? 8th schedule थे, 8 अनुसूचियां थी। लेकिन अगर मैम अभी की बात करें कि एट प्रेजेंट, एट प्रेजेंट हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कितने शेड्यूल्स हैं, तो अभी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, हमारे संविधान में 12 शेड्यूल्स हैं मैम। अभी कितने शेड्यूल्स हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में? अभी 12 शेड्यूल हैं, 12 अनुसूचियां हैं। इसका मतलब ये है कि जो 4 शेड्यूल्स हमने आए हैं वो बाद में हम लोगों ने ऐड किए हैं, जो 4 शेड्यूल्स हैं वो हम लोगों ने बाद में ऐड किए हैं। तो पढ़ते हैं अब कि एक एक शेड्यूल में क्या है, कौन से शेड्यूल में क्या है, पहले जान लो सब, फिर बाद में ट्रिक डिस्कस करेंगे कि ट्रिक्स कैसे आप इन शेड्यूल को ट्रिक की हेल्प से याद रख सकते हैं। सबसे पहले आते हैं हम अपने फर्स्ट शेड्यूल पर, पहली अनुसूची पर। जो फर्स्ट शेड्यूल है वो स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज, राज्यों का और केंद्र शासित प्रदेशों का।
राज्यों का और केंद्र शासित प्रदेशों का नाम और उनके क्षेत्रीय अधिकार के बारे में बताता है कि अलग-अलग स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज के क्या नाम होंगे, उनके क्या टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन होगा, क्या क्षेत्र अधिकार होगा, ये सबका जिक्र पहले शेड्यूल में, पहले अनुसूची में जो आर्टिकल वन टू फोर में दिए हुए हैं। सभी स्टेट्स के यूटीज के नाम और उनका क्षेत्र अधिकार कौन सी अनुसूची में दिया हुआ है? फर्स्ट शेड्यूल में, पहली अनुसूची में दिया हुआ है। सेकेंड शेड्यूल में क्या आता है मैम दूसरी अनुसूची में कि जो भी हमारे अलग-अलग अधिकारियों की सैलरी है, विशेष अधिकार हैं, जो भत्ते हैं, वो सब दूसरी अनुसूची में दिए हुए हैं। कहाँ दिए हुए हैं मैम? वो सब दूसरी अनुसूची में दिए हुए हैं। किन किन के दिए हुए हैं? हमारे राष्ट्रपति का, हमारे राज्यों के राज्यपाल का, हमारे राज्यसभा के सभापति और उपसभापति का, हमारे लोकसभा और विधानसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का, हमारे विधान परिषद के सभापति और उपसभापति का, हमारे सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस न्यायाधीश का और कैग भारत के नियंत्रक व महालेखा परीक्षक का। कैसे याद रखोगे? सेंटर में जैसे प्रेसिडेंट राष्ट्रपति, वैसे स्टेट में गवर्नर राज्यपाल, तो राष्ट्रपति और राज्यपाल का। जैसे सेंटर में लोकसभा वैसे स्टेट में विधानसभा, उनके हेड कौन होते हैं? स्पीकर और डेप्टी स्पीकर, अध्यक्ष और उपाध्यक्ष। तो लोकसभा और विधानसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष। राज्यसभा और लेजिस्लेटिव काउंसिल के कौन होते हैं? हेड चेयरमैन और डेप्टी चेयरमैन, सभापति और उपसभापति, तो उनके हेड हो गए आप लोगों के। और हमारे हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जजेस और कैग, तो इनके जो भी अलाउंसेस होते हैं, जो सैलरी होती है, जो भत्ते होते हैं, जो विशेष अधिकार होते हैं, वो सब दूसरी अनुसूची में है। कौन से शेड्यूल में है मैम? दूसरी अनुसूची में है, सेकंड शेड्यूल में है। अब चलते हैं थर्ड पर। तीसरी अनुसूची में क्या दिया हुआ है? ओथ और अफर्मेशन दिए हुए हैं। क्या दिए हुए हैं? ओथ और अफर्मेशन, शपथ और प्रतिज्ञा। अलग-अलग अधिकारियों के ओथ्स और अफर्मेशन दिए हुए हैं। किस किस के? हमारे यूनियन मिनिस्टर्स के, हमारे केंद्र के मंत्री के, हमारे जो एमपी होते हैं वो, ठीक, हमारे सुप्रीम कोर्ट के जजेस के, हमारे कैग के, भारत का नियंत्रक व महालेखा परीक्षक के, फिर हमारे स्टेट के मिनिस्टर्स, राज्य के मंत्री के, राज्य विधानमंडल के जिनका भी चुनाव होता है उन सदस्यों का, राज्य विधानसभा के सदस्यों का और हाई कोर्ट के जजेस का। तो इन सभी की शपथ और अफर्मेशन प्रतिज्ञा तीसरे शेड्यूल में दिए हुए हैं। अगर मैम आपसे पूछें कि ओथ, शपथ और अफर्मेशन प्रतिज्ञा में क्या अंतर होता है, तो जल्दी से मैम को बताओ कि ओथ, शपथ और अफर्मेशन प्रतिज्ञा में क्या डिफरेंस होता है। क्या डिफरेंस होता है जल्दी से बता दीजिए। जब हम ओथ की बात करते हैं, शपथ की बात करते हैं, तो शपथ दिलाई जाती है और जो अफर्मेशन होती है, जो प्रतिज्ञा होती है, वो सेल्फ प्रॉमिसेस होती हैं जो ली जाती हैं। ठीक, काम ये दोनों ही नहीं करते, ना शपथ वाले ना प्रतिज्ञा वाले।
किन किन की शपथ तीसरी अनुसूची में नहीं दी हुई है? तो किन किन की नहीं दी हुई है? हमारे प्रेसिडेंट की, हमारे प्रेसिडेंट की, राष्ट्रपति की, और किन की नहीं दी हुई है मैम? हमारे वाइस प्रेसिडेंट की, उपराष्ट्रपति की, वाइस प्रेसिडेंट की, उपराष्ट्रपति की, और किसकी नहीं दी हुई है मैम? हमारे गवर्नर की, राज्यपाल की, हमारे गवर्नर की, राज्यपाल की। इन सब की शपथ तीसरी अनुसूची में नहीं दी हुई है। तो कहीं कहीं ऐसे भी क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि किन की अनुसू किन की शपथ तीसरी अनुसूची में नहीं दी हुई है, तो इन तीनों की नहीं दी हुई है। फिर फोर्थ पर चलते हैं। फोर्थ में क्या है हमारे, जो राज्यसभा में सीटों का आवंटन किया जाता है राज्यों का और केंद्र शासित प्रदेशों का, उनका जो सीटों का आवंटन किया जाता है राज्यसभा में कि स्टेट्स और यूटीज की कितनी सीटें होंगी राज्यसभा में, वो सब फोर्थ शेड्यूल के अकॉर्डिंग किया जाता है, चौथी अनुसूची के अकॉर्डिंग किया जाता है। ज्यादातर ये पूछी जाती है, इंपॉर्टेंट है, मार्क कर लीजिएगा कि राज्यसभा में जो सीटों का आवंटन किया जाता है, जो सीट्स का एलोकेशन किया जाता है राज्यसभा में, वो स्टेट्स और यूटीज का, तो वो कौन से शेड्यूल के अकॉर्डिंग करते हैं मैम? फोर्थ शेड्यूल के अकॉर्डिंग, चौथी अनुसूची के तहत। किसके मैम? फोर्थ शेड्यूल के अकॉर्डिंग। नेक्स्ट पर चलते हैं। फिफ्थ शेड्यूल में क्या है कि जो भी हमारे देश के अंदर शेड्यूल्ड एरियाज हैं और शेड्यूल्ड ट्राइब्स हैं, जो अनुसूचित क्षेत्र हैं और जो अनुसूचित जनजातियां हैं, उनका जो प्रशासन एडमिनिस्ट्रेशन होगा और उनका जो कंट्रोल होगा, नियंत्रण होगा, वो पांचवी अनुसूची के तहत किया जाता है। हमारे देश के अंदर बहुत सारे शेड्यूल्ड एरियाज हैं और शेड्यूल्ड ट्राइब्स हैं, अनुसूचित जातियां और जनजातियां हैं, तो उनका प्रशासन कैसे करना है, उन पे कंट्रोल नियंत्रण कैसे करना है, इससे रिलेटेड प्रावधान आपके फिफ्थ शेड्यूल में दिए हुए हैं, आपकी पांचवी अनुसूची में दिए हुए हैं। सिक्स्थ शेड्यूल छठी अनुसूची में क्या है, जो असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम, असम, मेघालय, त्रिपुरा <coughs> सॉरी असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम के जो ट्राइबल एरियाज हैं, जो आदिवासी क्षेत्र हैं, उन पर जो प्रशासन करना है वो सिक्स्थ शेड्यूल के अकॉर्डिंग। किसके? सिक्स्थ शेड्यूल के। तो चार स्टेट्स के आदिवासी क्षेत्रों का जो प्रशासन होता है वो छठी अनुसूची के तहत सिक्स शेड्यूल के अकॉर्डिंग, बाकी अनुसूचित क्षेत्रों का जो प्रशासन होता है वो फिफ्थ शेड्यूल के अकॉर्डिंग। ये चार स्टेट्स कैसे आप याद रखोगे? मातम से याद रख सकते हो या मेरा एटीएम से याद रख सकते हो, मातम से या मेरा एटीएम से। एम से बोले तो क्या बना मैम? मेघालय। ए से क्या बना मैम? आसाम। टी से क्या बना मैम? त्रिपुरा। और इससे क्या बना मैम? मिजोरम।
मिजोरम। असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। एक बार सभी लोग लिखकर दिखा दो मैम को, चारों की चारों स्टेट्स, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट, सातवें शेड्यूल के अंदर क्या दिया है कि सेंटर और स्टेट के बीच में, केंद्र और राज्य के बीच में जो शक्तियों का विभाजन है तीन लिस्ट के फॉर्म में, वो सेवेंथ शेड्यूल में दिया हुआ है। Division of powers, division of powers between between centre and state, केंद्र और राज्यों के बीच, केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों का, शक्तियों का विभाजन, शक्तियों का विभाजन कौन से शेड्यूल के अकॉर्डिंग होता है? सेवेंथ शेड्यूल के अकॉर्डिंग। और कितनी लिस्ट में पावर्स डिवाइड की हुई है मैम? तीन लिस्ट में। कितनी लिस्ट में? तीन लिस्ट में, तीन सूचियां। कौन कौन सी है वो आपकी? सेंटर यूनियन है, संघ सूची, स्टेट लिस्ट राज्य सूची और कॉन्करेंट समवर्ती सूची। ठीक, अब जानते हैं कि ये लिस्ट पर कौन लॉज बनाता है, किसकी पावर होती है। देखिएगा, ध्यान से सुनेगा। पहली लिस्ट क्या है मैम? पहली लिस्ट क्या है मैम? यूनियन लिस्ट, संघ सूची। यूनियन लिस्ट पर जो कानून बनाती है, यूनियन लिस्ट के सब्जेक्ट्स पर जो संघ सूची के विषय होते हैं उन पर कानून बनाती है हमारी यूनियन गवर्नमेंट। कौन बनाती है मैम उन पर कानून? हमारी यूनियन गवर्नमेंट बनाती है, केंद्र की सरकार बनाती है। फॉर एग्जाम्पल डिफेंस। ठीक है, जो स्टेट लिस्ट के सब्जेक्ट होते हैं, जो राज्य सूची के विषय होते हैं, उन पर कानून बनाती है हमारी स्टेट की गवर्नमेंट, राज्य की सरकार।
स्टेट गवर्नमेंट, राज्य की सरकार, जैसे लोकल गवर्नमेंट हो गया, स्थानीय सरकार, उन पर कानून कौन बनाएगी? हमारी स्टेट की गवर्नमेंट, क्योंकि वो स्टेट लिस्ट का सब्जेक्ट है, राज्य सूची का विषय है। और तीसरा होता है आपका कॉन्करेंट लिस्ट। कॉन्करेंट लिस्ट समवर्ती सूची, जिस पर दोनों गवर्नमेंट मिलकर कानून बनाती है, सेंटर भी और state government, centre and state government, केंद्र और राज्य की सरकार, केंद्र और राज्य की सरकार दोनों मिलकर कानून बनाते हैं। अच्छा, अब केंद्र और राज्य सरकार द्वारा बनाए गए कानूनों के बीच अगर कोई भी क्लैश हो जाता है, अगर केंद्र या राज्य सरकार द्वारा गए बनाए गए कानूनों के बीच कोई भी क्लैश हो जाता है तो किसकी बात मानी जाएगी, केंद्र सरकार की या राज्य सरकार की? बताइए किसकी बात मानी जाएगी? अगर क्लैश हो जाएगा तो केंद्र सरकार की बात मानी जाएगी। किसकी बात मानी जाएगी मैम? केंद्र सरकार की, सेंटर की। यहाँ पर यूनियन गवर्नमेंट कानून बनाती है और यूनियन गवर्नमेंट का लेजिस्लेटिव ऑर्गन होता है पार्लियामेंट, संसद। कौन होता है मैम? पार्लियामेंट। तो कौन कानून बनाएगा? संसद बनाएगा। स्टेट गवर्नमेंट का लेजिस्लेटिव ऑर्गन होता है आपका स्टेट लेजिस्लेचर। कौन होता है मैम? स्टेट लेजिस्लेचर। राज्य की विधायिका कानून बनाएगी। कौन? राज्य की विधायिका। अब कॉन्करेंट लिस्ट का एग्जांपल ले लें तो जैसे एडुकेशन, शिक्षा हो गया। अब कोई ऐसा सब्जेक्ट जो इन तीनों ही लिस्ट के अंदर नहीं दिया हुआ हो, इन तीनों ही सूची के अंदर नहीं दिया हो, उन पर लॉ कौन बनाएगा, उन पर कानून कौन बनाएगा? क्योंकि उस पर भी तो इश्यू होगा ना भाई कि उन पर लॉ कौन बनाएगा। तो अगर कोई भी ऐसा विषय जो तीनों ही सूचियों के अंदर, जो तीनों ही लिस्ट के अंदर नहीं दिया हो, उन्हीं पर लॉज बनाने की पावर को हम कहते हैं रेजिडरी पावर्स। क्या कहते हैं उन्हीं को हम? रेजिडरी पावर्स कहते हैं, आवशिष्ट शक्तियां कहते हैं। कोई भी ऐसा मामला जो तीनों ही सूचियों में, तीनों ही लिस्ट में नहीं दिया हो, उन पर कानून बनाने की शक्ति को हम कहते हैं रेजिडरी पावर्स, आवश्यक शक्तियां। और ये रेजिडरी पावर्स है हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट के पास। किसके पास है? सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है, केंद्र के पास है। दैट मीन्स इस पर कानून हमारा पार्लियामेंट बनाएगा, हमारा संसद बनाएगा। कौन बनाएगा? हमारा पार्लियामेंट, हमारा संसद बनाएगा। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अंतरिक्ष में जो चीजें, स्पेस एक्सप्लोरेशन जो अभी तक इन्वेंट ही नहीं हुई है, तो उन पर लॉ कौन बना देगा?
आपका सेंटर बना देगा। क्यों? क्योंकि वो रेजिडरी पावर्स का सब्जेक्ट है। अब जो कोई चीज़ इन्वेंट ही नहीं हुई है तो वो पहले से कहाँ लिखेंगे, तो बाद में कोई ना लड़े कि भाई इस पे लॉ हम बनाएंगे, इस पे लॉ हम बनाएंगे, तो हमने पहले से ही मेंशन कर दिया कि कोई भी ऐसा सब्जेक्ट जो तीनों ही लिस्ट के अंदर मेंशन नहीं होगा उन पर लॉ हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट बनाएगी, केंद्र सरकार बनाएगी, और उन्हीं को हम रेजिडरी पावर्स कहते हैं, अवशिष्ट शक्तियां कहते हैं। अब जब हम बात करें सब्जेक्ट्स की, तो जो हमारी सेंट्रल लिस्ट थी, जो हमारी यूनियन लिस्ट थी, केंद्र सूची थी, संघ सूची कह सकते हैं, यूनियन लिस्ट संघ सूची। दूसरी कौन सी है आपकी स्टेट लिस्ट, स्टेट लिस्ट राज्य सूची। तीसरी कौन सी है आपकी कॉन्करेंट लिस्ट, समवर्ती सूची। ठीक, तो यूनियन लिस्ट में सब्जेक्ट्स पहले कितने थे और अभी कितने हैं, और अभी कितने हैं, क्या सब्जेक्ट्स विषय। यूनियन लिस्ट में पहले कितने थे मैम? 97। अभी कितने हैं मैम? 100 है। कितने हैं? 100 है। स्टेट लिस्ट में पहले कितने थे मैम? 66। अभी कितने हैं? 61 है। कॉन्करेंट लिस्ट में पहले कितने थे मैम? 47 और अभी कितने हैं मैम? 52 है। अभी कितने हैं? 52। तो आपने एक चीज नोटिस करी होगी कि यहाँ पर पांच सब्जेक्ट कम हो रहे हैं और यहाँ पर पांच सब्जेक्ट ऐड हो रहे हैं। दिख रहा है या नहीं दिख रहा है? वहां 66 से 61 हो गए, यहाँ 47 से 52 हो गए। तो जो ये पांच सब्जेक्ट यहाँ से कम हुए हैं वो कहाँ ऐड हुए हैं? आपकी कॉन्करेंट लिस्ट में, समवर्ती सूची में, और उन्हें ऐड किया गया था थ्रू 42nd अमेंडमेंट एक्ट 1976। किससे मैम? 42nd अमेंडमेंट एक्ट 1976 से। अब जानते हैं कि वो कौन कौन से थे, वो कौन कौन से थे जरा देखो। 42nd अमेंडमेंट एक्ट 1976 से ही उन पांच सब्जेक्ट को स्टेट लिस्ट राज्य सूची से ट्रांसफर कर दिया कॉन्करेंट लिस्ट समवर्ती सूची में। कौन कौन से हैं वो आपके? एडुकेशन शिक्षा, forest one, weights and measures वजन, ठीक, प्रोटेक्शन ऑफ वाइल्ड एनिमल्स आपके जंगली जानवरों का, और बर्ड्स पक्षियों का संरक्षण, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस न्याय का प्रशासन, और आपके सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट को छोड़कर बाकी कोर्ट्स का ऑर्गेनाइजेशन और उनका गठन या संगठन करना, सिर्फ सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट को छोड़कर।
समझ आ गई आप लोगों को इतनी बात? तो ये पांच विषय पहले राज्य सूची में थे और अभी कहाँ है? कॉन्करेंट लिस्ट समवर्ती सूची में। और कौन से अमेंडमेंट से ऐड किए थे मैम? फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट से ट्रांसफर कर दिए थे। नेक्स्ट शेड्यूल पर चलते हैं और नेक्स्ट है आपकी आठवीं अनुसूची। आठवीं अनुसूची के अंदर क्या दिए हुए हैं? बाईस ऑफिशियल लैंग्वेजेस, बाईस ऐसी भाषाएं दी हुई हैं जिन्हें मान्यता प्राप्त की गई है। पहले ओरिजिनली कितनी थी इस शेड्यूल में? तो ओरिजिनली पहले थी फोर्टीन लैंग्वेजेस। ओरिजिनली कितनी थी? चौदह भाषाएं थी, फोर्टीन लैंग्वेजेस थी जो एट्थ शेड्यूल के अंदर मेंशन थी। लेकिन अभी कितनी है? अभी कितनी है? तो मैम अभी बाईस है। अभी की पूछेंगे तो अभी की बताओगे, पहले की पूछेंगे तो पहले की बताओगे। जैसे पूछा जाएगा वैसे आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। जैसे पूछा जाएगा वैसे आप लोगों को याद रखना है। देखो जरा कौन कौन सी है, तो कौन कौन सी है आपकी? असामीज, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, उड़िया। उड़िया को अब क्या कहते हैं हम? उड़िया कहते हैं। क्या कहते हैं? उड़िया। कौन से अमेंडमेंट से कहा गया? 96 अमेंडमेंट एक्ट 2011। तो उड़िया का नाम बदलकर क्या कर दिया है अब? उड़िया का नाम बदलकर अब क्या कर दिया है? उड़िया कर दिया है। और कौन से अमेंडमेंट के थ्रू किया गया? 96 अमेंडमेंट एक्ट 2011। पंजाबी, संस्कृत, संथाली, सिंधी, संस्कृत, संथाली, सिंधी, तमिल, तेलुगु, उर्दू, मलयालम, बंगाली, बोडो। बोडो कहाँ बोली जाती है? जो असम का बोडोलैंड वाला एरिया है वहां पर। डोगरी जो हिली एरियाज हैं आपके हिमाचल, जम्मू कश्मीर, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, महाराष्ट्र, मैथिली, बिहार, झारखंड में, ठीक। तो ये सारी लैंग्वेजेस हैं जो आपकी आठवीं अनुसूची में दी हुई है। एक ऐसी लैंग्वेज है जो बहुत कॉमनली बोली जाती है लेकिन इस एट्थ शेड्यूल आठवीं अनुसूची के अंदर नहीं है। कि आप मुझे उसका नाम बता सकते हैं कि वो कौन सी लैंग्वेज है? वेरी गुड, कौन सी लैंग्वेज है मैम? इंग्लिश। कौन सी? इंग्लिश। इंग्लिश ऐसी लैंग्वेज है जो आठवीं अनुसूची में नहीं दी हुई है, उसे उसे कोई मान्यता प्राप्त नहीं मिली हुई है। नेक्स्ट, अब मैंने आपको अभी बताया था कि पहले 14 थी लेकिन अभी कितनी है आपकी? ये 22 है। तो ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट से तीन लैंग्वेजेस को जोड़ा गया था, वो सॉरी 21 अमेंडमेंट एक्ट से एक लैंग्वेज को जोड़ा गया था और किसको जोड़ा था? सिंधी को। सिंधी को कौन से अमेंडमेंट से जोड़ा गया था? ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट 1967 से। फिर 71 अमेंडमेंट एक्ट 1992 से तीन और लैंग्वेज जोड़ी, कौन कौन सी? कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली। सेवेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट 1992 से तीन लैंग्वेजेस को जोड़ा, कौन कौन सी? कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली, के एम एन। फिर 92 अमेंडमेंट एक्ट 2003 से आपकी चार जोड़ी गई थी, कौन कौन सी? बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली। तीन इससे, एक इससे, चार इससे, तो आठ लैंग्वेजेस को बाद में जोड़ा गया अमेंडमेंट के थ्रू। बी डी एम एस से याद रख लो, बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली। तो पहले थी ये आठ अनुसूचियां, लेकिन अभी कितनी है? बारह है। तो जो आठ थी वो अपन लोग डिस्कस कर चुके। अब जो चार पढ़ेंगे नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ, वो हमने बाद में अमेंडमेंट से ऐड करी है। करिए नहीं करिए तो जरा देखो, जब नाइन्थ की बात करें तो नौवीं अनुसूची क्या है? लैंड रिफॉर्म्स और जमींदारी सिस्टम को खत्म करता है, जिसके अंदर 284 अधिनियम दिए हैं। जमींदार ने हमारे ऊपर ज्यादा ही शोषण किया ना, तो सबसे पहले हमने जमींदारी को ही खत्म कर दिया नौवीं अनुसूची नाइन्थ शेड्यूल के अंदर। और भू सुधार लैंड रिफॉर्म्स किए, जिसके अंदर 284 एक्ट्स बनाए गए शेड्यूल को इम्प्लीमेंट लागू करने के लिए। और इसे ऐड किया गया था फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट 1951 से। देखो, हमने अपना संविधान लागू किया 1950 में, और जस्ट उसके एक साल बाद 1951 में हम लोगों ने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में पहला अमेंडमेंट संशोधन भी कर दिया था। तो फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट 1951 से नाइन्थ शेड्यूल को शामिल किया गया, ये याद रखेंगे। और जब इस नाइन्थ शेड्यूल को जोड़ा गया था, बहुत ध्यान से सुनना, यहाँ से स्टेटमेंट में क्वेश्चन बनते हैं। जब नाइन्थ शेड्यूल को जोड़ा गया था तो ये कहा गया था कि जो भी नाइन्थ शेड्यूल को इम्प्लीमेंट करने के लिए कानून बनेंगे उनकी कोई न्यायिक समीक्षा नहीं हो सकती, उनका जुडिशियल रिव्यू नहीं हो सकता, मतलब उन्हें कोर्ट में चैलेंज नहीं किया जा सकता, उन्हें आपका कोर्ट नहीं देखेगा कि वो सही है या गलत है अगर वो आपके मौलिक अधिकारों का हनन करते हैं, वो लॉज, वो कानून। लेकिन हमारे सुप्रीम कोर्ट ने 2007 में ये कहा कि 24 अप्रैल 1973 के बाद अगर कोई भी कानून बना है इस नौवीं अनुसूची को इम्प्लीमेंट करने के लिए, नाइन्थ शेड्यूल को लागू करने के लिए, और अगर वो आपका फंडामेंटल राइट वॉयलेट करता है तो आप उसे चैलेंज कर सकते हो, उसका जुडिशियल रिव्यू न्यायिक समीक्षा की जाएगी। जुडिशियल रिव्यू क्या होता है मैम? न्यायिक समीक्षा, जिसके तहत आपका कोर्ट ये देखता है कि जो आपकी गवर्नमेंट है वो अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन काम कर रही है या नहीं कर रही है। संवैधानिकता को चेक किया जाता है कि आपकी सरकार संविधान के अनुसार काम कर रही है नहीं कर रही है। कर रही है तो फॉलो होगा, नहीं कर रही है तो फॉलो नहीं होगा। समझ आई इतनी बात आप लोगों को? ये फॉर श्योर आप लोगों को याद रखनी ही है, ठीक है। तो पहले नहीं कर सकते थे न्यायिक समीक्षा, लेकिन अभी कर सकते हैं। तो स्टेटमेंट के फॉर्म में क्वेश्चन आता है कि नाइन्थ शेड्यूल को इम्प्लीमेंट करने के लिए जो कानून बनते हैं उनका जुडिशियल रिव्यू न्यायिक समीक्षा नहीं कर सकते क्या? पहले नहीं कर सकते थे, लेकिन मैम अभी बिल्कुल कर सकते हैं। नेक्स्ट पर चलते हैं।
टेंथ, टेंथ शेड्यूल क्या है, दसवीं अनुसूची क्या है? जो भी एमपी पर एंटी डिफेक्शन दल बदल लगकर जिन्हें डिस्क्वालीफाई किया जाता है, निरर्हता लगाई जाती है, तो वो दल बदल के प्रावधान, वो एंटी डिफेक्शन लॉ आपके टेंथ शेड्यूल में दिया हुआ है। कहाँ दिया हुआ है? टेंथ शेड्यूल में दिया हुआ है एंटी डिफेक्शन लॉ, दल बदल प्रावधान, जो कौन से अमेंडमेंट से जोड़ा गया था? फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1985 से। कौन से से? Fifty second amendment act 1985, important है, मार्क कर लेना। देखो ये क्या कहता है कि अगर कोई कैंडिडेट है, उसने किसी पार्टी से चुनाव लड़ा और वो उससे रिजाइन कर दे, किसी पार्टी को ज्वाइन कर ले, या कोई अपनी पार्टी की बात नहीं मानता, उनके अकॉर्डिंग वोट नहीं करता, या फिर कोई इंडिपेंडेंट कैंडिडेट, कोई निर्दलीय चुना गया सदस्य, मतलब जो किसी पार्टी से चुनाव नहीं लड़ता वो जीत गया और फिर वो किसी पार्टी को ज्वाइन कर ले, तो उस पर दल बदल लग जाती है। या फिर कोई नॉमिनेटेड कैंडिडेट, नामित सदस्य छह महीने के बाद किसी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन कर ले तो भी उसे दल बदल लगाकर हटा दिया जाता है। तो इन चारों केसेस में उस पर एंटी डिफेक्शन लग सकता है, दल बदल लग सकता है और उसे डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। अमेंडमेंट कौन सा, एक बार लिखकर दिखा दो मैम को। फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1985 से जोड़ा गया था। नेक्स्ट इलेवेंथ शेड्यूल, ग्यारहवीं अनुसूची। ग्यारहवीं अनुसूची के अंदर क्या है मैम? ग्यारहवीं अनुसूची के अंदर पंचायतों से संबंधित प्रावधान है, जिसके अंदर उनतीस मामले हैं। पंचायतों से संबंधित प्रोविजंस है, प्रावधान है, जिसके अंदर 29 मैटर्स हैं और जिसे हमने ऐड किया था थ्रू सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट 1992। कब? सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट 1992 से ही हमने पंचायतों को कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दिया था, संवैधानिक दर्जा दिया था और ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी थी। और म्युनिसिपैलिटी, नगर पालिका से संबंधित किसमें है मैम? ट्वेल्थ शेड्यूल में है, जिसे सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 1992 से जोड़ा गया, जिसके अंदर 18 मैटर्स हैं। कितने मैटर्स हैं? 18 मैटर्स हैं, 18 विषय हैं जिन पर कानून हमारी म्युनिसिपैलिटी बनाती है, हमारी नगर पालिका बनाती है। तो ये तो थे आपके शेड्यूल जो आप लोगों ने 12 तक समझ लिए कि कौन से शेड्यूल में क्या है। अब मैंने आपको पहले ही बताया था कि हम क्या करेंगे, एक ट्रिक डिस्कस करेंगे जिस ट्रिक की हेल्प से आप इन शेड्यूल को याद रख सकते हो। तो सबसे पहले तो आप सब लोग इस ट्रिक को लिखकर दिखाओ मैम को, टीयर्स ऑफ ओल्ड पीएम। सब लोग लिखो tears of, tears of old PM. जब से नए प्रधानमंत्री आए हैं तब से पुराने पीएम बेचारे रो ही रहे हैं ना, मनमोहन जी। कितने लेटर्स हैं इसमें, कितने लेटर्स हैं इसमें बताइए, कितने लेटर्स हैं इसमें? बारह। शेड्यूल्स कितने हैं मैम? बारह ही शेड्यूल्स हैं। कितने शेड्यूल्स हैं? बारह। अगर आपको ये ट्रिक याद है टीयर्स ऑफ ओल्ड पीएम, तो आप आराम से शेड्यूल से रिलेटेड क्वेश्चन कर सकते हैं और आपको कोई तकलीफ, कोई दिक्कत नहीं होगी। जरा डिस्कस करते हैं ये।
टीयर्स। पहला शेड्यूल, रोमन नंबर तो सबको आते होंगे, दूसरा शेड्यूल, तीसरा schedule, fourth schedule, fifth schedule. T से क्या है भैया आपका? टेरिटरीज, क्षेत्र है ना, टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन दिया हुआ है, टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन, क्षेत्र अधिकार। सेकंड में क्या है आपके? इमोल्यूमेंट्स, भत्ते दिए हुए हैं। तीसरे शेड्यूल में क्या दी हुई है आपकी? अफर्मेशन, शपथ, प्रतिज्ञा। फोर्थ शेड्यूल में क्या दी हुई है आपकी? राज्यसभा की सीटों का आवंटन। फिफ्थ शेड्यूल में क्या दिया हुआ है? शेड्यूल्ड एरियाज, अनुसूचित क्षेत्रों से संबंधित प्रावधान, अनुसूचित क्षेत्रों से संबंधित प्रावधान दिए हुए हैं। डन, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट, ऑफ, ओ से क्या है आपके? अदर ट्राइबल एरियाज, अन्य आदिवासी क्षेत्र, चार स्टेट्स के, किस किस के मैम? असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम के। एफ से क्या है आपका? फेडरल प्रोविजन, संघीय प्रावधान। फेडरल संघ बोले तो क्या, सेंटर और स्टेट गवर्नमेंट दोनों के बीच की जब हम बात करते हैं तो फेडरल प्रोविजन, संघीय प्रावधान, क्योंकि पावर्स का डिवीजन है, संघीय प्रावधान। फिर क्या आएगा बोलो जरा? ऑफ के बाद क्या था मैम? ओल्ट। नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं। ऑफ के बाद क्या था मैम? ऑफ के बाद था ओल्ट। ओ से क्या है? बाईस ऑफिशियल लैंग्वेजेस, बाईस ऑफिशियल लैंग्वेजेस, बाईस मान्यता प्राप्त, मान्यता प्राप्त भाषाएं।
एल से क्या है? लैंड रिफॉर्म्स, भू सुधार और जमींदारी सिस्टम को खत्म करता है, भू सुधार और जमींदारी सिस्टम को खत्म करता है। कौन से अमेंडमेंट से जोड़ा? फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट 1951। डी से क्या है मैम? एंटी डिफेक्शन लॉ, दल बदल प्रावधान। डी से क्या है मैम? एंटी डिफेक्शन लॉ, दल बदल प्रावधान, दल बदल प्रावधान, जो कौन से अमेंडमेंट से जोड़ा मैम? फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1985 से, फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1985 से। बहुत बढ़िया, वेरी गुड। नेक्स्ट पर चलते हैं, पीएम। पी से क्या है मैम? पंचायत। पी से क्या है मैम? पंचायत, जो कौन से अमेंडमेंट से जोड़ा? सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट 1992 से, इलेवेंथ। एम से क्या है आपका? ट्वेल्थ वाला शेड्यूल जो म्युनिसिपैलिटी से रिलेटेड है, नगर पालिका से रिलेटेड, जिसे जोड़ा गया सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 1992 से, सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 1992 से। यहाँ पर भी लिख लो ना इनके जरा एक बार। एट्थ, एल में कौन सा है? नाइन्थ, और डी में कौन सा है आपका? Tenth. Anti defection law, anti defection law पीछे लिखा था, अच्छा यहाँ पे भी लिख लो। Sixth, F seventh, federal provisions, संघीय प्रावधान, यहाँ तो लिखा है, ठीक है। तो टीयर्स ऑफ ओल्ड पीएम से आपको ये पूरी की पूरी जो शेड्यूल्स हैं वो बहुत अच्छे से याद हो सकते हैं, जिनमें आपको कोई भी डाउट नहीं होगा, ठीक है। जल्दी से मैम को कमेंट कर कर बताइए कि क्या आप लोगों को ये शेड्यूल्स याद हो गए सारे के सारे, क्या आप लोगों को ये शेड्यूल्स याद हो गए सारे के सारे या नहीं याद हुए?
बोलिए जल्दी से। याद हो गए, बहुत ही बढ़िया। तो ये था हमारा शेड्यूल्स का टॉपिक जो हम लोगों ने आज समझ लिए। अब इस सेशन को अपन लोग यहीं एंड करते हैं, नेक्स्ट सेशन में मिलेंगे। And thank you so much for attending the session. Bye bye, take care, जय हिंद।